Welcome to Eternal study. आज है 24 अगस्त 2020 और 24 अगस्त 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो आप एंड तक जरूर देखिए। हाँ, अगर आपको इस क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए होगा तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक होगा, वहाँ से जाके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ से Daily Current Affairs का वीडियो, उसका जो पीडीएफ होता है आपको वहाँ से मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं, यानी कि पहली बार इस अगर वीडियो को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि डेली मॉर्निंग में सुबह पाँच बजे ये वीडियो अपलोड होती है। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो का नोटिफिकेशन जाएगा और सबसे पहले आप इस वीडियो को देख के ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। ये कल का लास्ट क्वेश्चन दिया था मैंने आप आप लोगों के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए आरबीआई। मैंने बोला था कमेंट करने के लिए, टोटल पाँच लोगों ने, माफ़ कीजिएगा चार लोगों ने कमेंट किया है, विवेक सिंह, सचिन शर्मा, स्लोदित एंड अभिषेक श्रीवास्तव। इन चार लोगों ने कमेंट किया था जिनका आंसर जो है राइट है। आप भी कमेंट कीजिए, आपका भी नाम आएगा। अच्छा, इस क्वेश्चन का तो आंसर तो हो गया आरबीआई, लेकिन इसकी डिटेलिंग मैं कर देता हूँ। National strategy for financial education 2020 से लेकर 2025 ये रिपोर्ट है जिसको आरबीआई ने जारी किया है। तो बात है आरबीआई की, तो आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब हुआ था? तो उसका स्थापना हुआ था 1935 का एक अधिनियम आया था, ठीक है, जिसको 1935 का संशोधन भी कहते हैं। तो उसी के तहत जो है सुप्रीम कोर्ट दिल्ली, कोलकाता नहीं, कोलकाता तो सत्रह सौ चौहत्तर में बना था, रेगुलेटिंग एक्ट था सत्रह सौ तिहत्तर का, उसमें तो कलकत्ता में बना था सुप्रीम कोर्ट, एलिजा इम्पे जिसके प्रमुख न्यायाधीश थे। लेकिन ये जो बना आरबीआई जो नई दिल्ली में बना, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, ये नई दिल्ली में जो बना वो अधिनियम 1935, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अच्छा, आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास हैं, वो पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं। तो ये था तो कल का क्वेश्चन था। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन। ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम किस बैंक ने शुरू किया है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी एचएसबीसी। ये एक भारत का पहला फॉरेन बैंक है, ठीक है, साथ ही साथ ये भारत का पहला फॉरेन बैंक बन गया जिसने ये ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम है इसको लॉन्च किया है, ठीक है। अब ये ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम है क्या? तो जितने भी कॉरपोरेट क्लाइंट हैं एचएसबीसी के, ठीक है, उनके लिए ये एक फिनेंशियल ग्रीन इनिशिएटिव है, ठीक है, जिसके तरह इको फ्रेंडली प्रोजेक्ट के लिए फिनेंशियल एड दिया जाएगा एचएसबीसी के द्वारा।
जैसे कि रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए, क्लीन ट्रांसपोर्ट के लिए, यानी कि जीरो सी ओ टू इमिशन। सीधे स्पष्ट बात में अगर समझे, स्पष्ट लैंग्वेज में अगर समझे तो लो कार्बन इमिशन इनका टारगेट है, ठीक है। इस प्रोजेक्ट के तहत लो कार्बन इमिशन का इन्होंने टारगेट रखा है, उसके लिए फिनेंशियल एड देंगे जितने भी इनके कॉर्पोरेट क्लाइंट होंगे, ठीक है। अब बात है एच एस बी सी इंडिया की, तो इसका तो हेडक्वार्टर जो है मुंबई में है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ तिरपन में, लेकिन जब इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ तिरपन में तो इसका नाम था mercantile, mercantile bank of India London और चाइना। क्या था? Mercantile bank of India London and China. इसके बाद में सीईओ है सुरेद रोसा। कौन है? सुरेद, सुरेश नहीं, सुरेद रोसा। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number second. I C G S C चार सौ चौवन इंटरसेप्टर बोट जो भारतीय तटरक्षक को सौंपा गया है, इसे किसने विकसित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option A L N T, I N T नहीं है, एल एन टी है, लार्सन एंड टर्बो लिमिटेड, ठीक है। तो पहले एल एन टी की बात कर लेते हैं, फिर ये जानेंगे इंटरसेप्टर बोट होता क्या है और ये काम क्या करता है और कहाँ पे इसको विकसित किया गया है। किया तो है एल एन टी ने, यानी कि लार्सन एंड टर्बो लिमिटेड, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसका वर्तमान में एम डी एंड सी ओ कौन है? तो एस एन सुब्रमण्यम, ठीक है। ये जो है इंटरसेप्टर बोट है I C G S C four five four model number है। ये इंडियन कोस्ट गार्ड को यानी कि भारतीय तटरक्षक को दिया जाएगा। तो भारतीय तटरक्षक जो है वेस्ट कोस्ट, ठीक है, वहाँ पे है सूरत, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में है, लेकिन सूरत में इसको डिप्लॉय किया जाएगा। अरब सागर का जो तट है वहाँ पे इसको डिप्लॉय किया जाएगा। गुजरात में है ना सूरत, उसके तट पे ये डिप्लॉय किया जाएगा, ठीक है। तो इसकी स्पीड कितनी है, ये इंपॉर्टेंट बढ़ जाता है, पैंतालीस नॉटिकल माइल। अच्छा, कितनों को नॉटिकल माइल समझ में नहीं आता होगा, तो जैसे कि हम लोग किलोमीटर मीटर जानते हैं ना, जैसे लेंथ का ऐसा यूनिट है मीटर, तो वैसे ही उसको किलोमीटर बोलते हैं, मीटर से बड़ा होता है ना किलोमीटर, ठीक उसी प्रकार लेंथ को नापने का इकाई होता है जो हम लोग समुद्र में नापते हैं, उसको बोलते हैं नॉटिकल माइल, ठीक है। आएगा ज्योग्राफी का सेक्शन आगे, ज्योग्राफी का जो सेशन आएगा उसमें मैं डिटेल बताऊंगा कि क्या क्या होते हैं ये। तो उसमें एक होता है एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, यानी कि ई ई जेड, ध्यान से सुनिएगा, ई ई जेड, ठीक है। ये होता क्या है, यानी कि एक्सप्लोसिव इकोनॉमिक जोन। थोड़ी सी डिटेल इसके बारे में जान लेते हैं। जो ये जोन होता है यानी कि एक्सप्लोसिव इकोनॉमिक जोन, ठीक है, इस जोन में विदेश से जितने भी जहाज या फिर बोट आते हैं व्यापार के नज़रिए से, ठीक है, तो इसमें जिस मतलब जिस देश के तट पे विदेश से अगर कोई समुद्र का समुद्री जहाज अगर आते हैं व्यापार के नज़रिए से, तो जिस देश के तट पे आएंगे वो देश इनसे क्या करेगा, कर यानी कि टैक्स वसूल कर लेगा, एक्सप्लो-, एक्सप्लोसिव इकोनॉमिक जोन में अगर आते हैं तो, ठीक है। तो इसी जोन में डिप्लॉय होगा सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए, ठीक है। अच्छा, इंडियन कोस्ट गार्ड के जो हेडक्वार्टर इंडियन कोस्ट गार्ड, उसका तो हेडक्वार्टर मैंने बताया न्यू दिल्ली, उसके वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है, तो कृष्ण स्वामी नटराजन, इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्ड। हाल ही में चुनाव आयुक्त के पद से रिटायर किए अशोक लवासा के रिक्त पद पर कौन नियुक्त हुए हैं? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन है राजीव कुमार। अच्छा, एक अध्यक्ष हैं नीति आयोग के, वो भी राजीव कुमार हैं, ये भी राजीव कुमार, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये राजीव कुमार हैं, आईएएस अधिकारी हैं, झारखंड कैडर के, 1984 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। इनको अब अशोक लवासा जो थे चुनाव आयुक्त के पद पे थे, वो रिटायर कर गए। तो मैंने बताया था कुछ दिन पहले Current Affairs में ही कि अशोक लवासा अपने पद से रिटायर किए हुए हैं। तो जो एडीबी बैंक है यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, उसका जो हेडक्वार्टर है मनीला के, फिलीपींस की राजधानी है मनीला, वहाँ पे एडीबी में इनका जो पद नियुक्त किया गया है क्या है, तो वाइस प्रेसिडेंट का, ठीक है। तो इसलिए इन्होंने अपना पद छोड़ दिया, किसका, तो चुनाव आयुक्त का। अच्छा, कितनों को कन्फ्यूजन होगा, एक तो होता है मुख्य चुनाव आयुक्त और एक तो है मात्र चुनाव आयुक्त, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन पहले वो जानिए, ठीक है, वो आर्टिकल 324 में आता है, 324, ठीक है, इलेक्शन कमीशन। इसके दो मुख्य पार्ट होते हैं, एक तो होता है आपको मुख्य चुनाव आयुक्त और एक होता है चुनाव आयुक्त। तो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो कौन है, तो यह है सुनील अरोड़ा वर्तमान में। और ये जो दो चुनाव आयुक्त होते हैं वो क्या है, तो एक है सुशील चंद्रा और एक थे कौन थे, अशोक लवासा। तो उन्हीं के पद पे अभी इनको नियुक्त कर दिया गया किनको, राजीव कुमार को। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। हाल ही में टोक्यो ओलंपिक के लिए भारत, भारतीय टीम का स्पॉन्सर किसे चुना गया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन है आइनॉक्स ग्रुप, ठीक है। तो टोक्यो ओलंपिक होना तो था 2020 में, लेकिन इसको 2021 तक स्थगित कर दिया गया है, यानी कि पोस्टपोन कर दिया गया है। जापान की राजधानी है टोक्यो, वहाँ पे ये होना था, ठीक है। अच्छा, बात है जापान की राजधानी Tokyo, Tokyo safe city index में टॉप पे रहा था, ठीक है। और ये जो टोक्यो ओलंपिक है तो इसके गुडविल एम्बेसडर कौन थे, गुडविल एम्बेसडर नियुक्त होते हैं ना, तो वो कौन है, टोक्यो ओलंपिक 2020 के जो होने वाले थे, लेकिन वो होगा 21 में, फिलहाल डेट नहीं है, पोस्टपोन्ड है, 21 तक पोस्टपोन्डेड है। तो लेकिन उसके जो गुडविल एम्बेसडर जो नियुक्त हुए थे वो कौन थे, तो हमारे बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं ना सौरभ गांगुली।
उन्हीं को टोक्यो ओलंपिक का 2020 टोक्यो ओलंपिक का गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया गया था। अच्छा, इनका हाल ही में सौरव गांगुली का एक बायोग्राफी आया था, क्या था उसका नाम? तो a century is not enough, Sourav Ganguly की बायोग्राफी है, इंपॉर्टेंट, आप याद रखिएगा। ड्रीम इलेवन, इसको हाल ही में किसका आईपीएल जो 2020 यूएई के कतर में होगा उसका टाइटल स्पॉन्सर बनाया गया है वीवो को हटा के। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रैंकिंग में गंगा नदी के किनारे सबसे स्वच्छ शहर के रूप में घोषित किया गया है। इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन सी वाराणसी। ठीक है, यूपी का एक शहर है वाराणसी, बहुत फेमस जगह है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये लोकसभा क्षेत्र है, वहाँ से ये चुनाव लड़े थे पिछली बार इलेक्शन में, लोकसभा के इलेक्शन में। अच्छा, बात है गंगा नदी के, पहले गंगा नदी की बात कर लेते हैं। इसका जो टोटल लेंथ है 2525 किलोमीटर है। ठीक है, भारत की सबसे लंबी नदी है, 2525 किलोमीटर है। ठीक है, अच्छा, ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा का निर्माण करती है पश्चिम बंगाल में। ठीक है, सुंदरबन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है, सुंदरबन डेल्टा। अच्छा, इसके सहायक नदी कौन कौन से हैं? गंगा नदी के सहायक नदी तो रामगंगा है, गोमती है, घाघरा है, गंडक है, कोसी है और महानदी है। कौन कौन है? रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी और महानदी। एक क्वेश्चन आपके लिए मैं छोड़ता हूँ, इसका उद्गम स्थान आप बताएं, कहाँ से ये निकलती है ये आप बताएं, और इसको गंगा का नाम कहाँ पे मिलता है। ठीक है, एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है सीजीएल में, तकरीबन तकरीबन चार पांच बार पूछा गया है कि गंगा नदी को बांग्लादेश में क्या बोला जाता है, तो गंगा नदी को बांग्लादेश में बोला जाता है पद्मा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। लेकिन हाँ, आप बताइए गंगा नदी का उद्गम स्थान कहाँ है, कहाँ से उद्गम हुआ था और इसका नाम गंगा कहाँ पे पड़ा है। ठीक है, अच्छा, ये जो स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रैंकिंग, ठीक है, इसमें ये इंदौर है। ठीक है, इसको लगातार चौथी बार सेफ सिटी यानी कि सबसे स्वच्छ शहर, माफ़ कीजिएगा सेफ सिटी मैंने बोल दिया, सबसे स्वच्छ शहर, ठीक है, सिटी जिसको बोलते हैं वो इंदौर को लगातार चौथी बार। ठीक है, और सबसे स्वच्छ राज्य वो उसको मिला था, कल ही मैंने बताया था, छत्तीसगढ़ को। ठीक है, अब ये जो है गंगा नदी के किनारे सबसे स्वच्छ शहर के रूप में वाराणसी को ये अवार्ड दिया गया है। अच्छा, ये कानपुर, ऑप्शन डी जो है कानपुर, भारत का सबसे बड़ा शहर है जो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। अच्छा, एक नगर पंचायत जिसको स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के रिपोर्ट में नगर पंचायत जिसको पहला स्थान मिला था नगर पंचायत की कैटेगरी में, तो वह है उत्तराखंड का नंदप्रयाग नगर पंचायत, उसको मिला था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 कितने खिलाड़ियों को दिया गया है?
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन ए पाँच। ठीक है, तो पहले ये नाम जान लेते हैं, फिर जानेंगे कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है क्यों, क्यों दिया जाता है। ठीक है, कब से इसकी शुरुआत कोई हुई थी, कब से इसकी शुरुआत की गई है। तो ये पांच जो खिलाड़ी हैं, रोहित शर्मा क्रिकेट के हैं, श्री मरियप्पन थंगावेलु, श्री मरियप्पन थंगावेलु ये पैरा एथलीट हैं। पैरा एथलीट मतलब पैरा टाइटल लग गया मतलब दिव्यांग। अच्छा, सुश्री मनिका बत्रा ये टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं, और एक हैं विनेश फोगाट ये कुश्ती के हैं, और रानी रामपाल ये हॉकी की हैं। तो इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। अभी दिया नहीं गया है, ये दिया जाएगा उनतीस अगस्त को। उनतीस अगस्त को नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाते हैं ना, इसलिए मनाते हैं। तो ये आपको उनतीस अगस्त को दिया जाएगा। अभी नामित किया गया, सिर्फ कंफर्मेशन हो गया, लेकिन उनतीस को प्रधान, माफ़ कीजिएगा, प्रेसिडेंट, भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं, इस अवार्ड का जो वितरण करते हैं। अच्छा, इस पर मैं डिटेल वीडियो कल बनाऊंगा, ठीक है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पे मैं नेशनल स्पोर्ट अवार्ड जो होते हैं उन्हीं कैटेगरी में ये आते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, तो उस पर मैं डिटेल कल वीडियो बनाऊंगा, तो उसके बारे में कल डिटेल बताऊंगा। फिर फिलहाल आज ये आप जान लीजिए ये दिया क्यों जाता है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड, उसका एक कैटेगरी है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, ये दिया क्यों जाता है, ठीक है। तो जो स्पोर्ट्स अवार्ड होता है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड, हर साल दिया जाता है, ठीक है, उनतीस अगस्त को रिकॉग्नाइज करके यानी कि पहचान करके रिवॉर्ड दिया जाता है वैसे खिलाड़ियों को जिन्होंने बहुत ही उत्कृष्ट काम किया रहता है अपने क्षेत्र में, जिस मतलब खेल के क्षेत्र में है जो खिलाड़ी, उनके उत्कृष्ट काम में सबसे उत्कृष्ट उनको नामित किया जाता है। सिलेक्शन कमेटी इनकी जो बनी होती है, हर साल सिलेक्शन कमेटी बनती है, ठीक है। मुकुंदकम शर्मा उस कमेटी के हेड हैं वर्तमान में, मुकुंदकम शर्मा, जो कि फॉर्मर जज थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के। तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप ये रख लीजिएगा याद। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, हाल ही में विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का खिताब किसने जीता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी रानी ओसुलीवाल, ठीक है। ये कहाँ के हैं? तो इंग्लैंड के हैं। अच्छा, ये ऑप्शन ए जो है कीरन विलियमसन, कीरन विल्सन, माफ़ कीजिएगा, कीरन विल्सन, ये इनको हरा के इन्होंने जीता है। कौन जीती हैं? रानी ओसुलीवाल, इंग्लैंड के हैं। तो इंग्लैंड का, इंग्लैंड कहाँ पे है? तो यूके में है, लंदन के करीब है, यूके की कैपिटल है ना लंदन। तो लंदन की करेंसी मैं कल, मैंने कल गलत बता दिया, किसी ने नोटिस नहीं किया तो फिर मैं उसको करेक्ट कर रहा हूँ। लंदन की करेंसी है, माफ़ कीजिएगा, यूनाइटेड किंगडम की करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग। मैंने कल क्या बोला था? डॉलर बोल दिया था। उसके वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम जो है वो यूरोपियन यूनियन से अलग होने वाला विश्व का पहला देश है, ठीक है। अच्छा, यहीं से है लुइस हैमिल्टन, मर्सिडीज के खिलाड़ी हैं, एफ वन रेसर हैं लुइस हैमिल्टन।
तो ये लंदन के ही हैं, ठीक है। अच्छा, कितनों को कन्फ्यूज़न होगा, ये एक होता है स्नूकर, ठीक है, एक स्नूकर होता है, एक बिलियर्ड्स होता है, तो दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या होता है? जो ये स्नूकर होता है इसमें क्या होता है, बाईस बॉल होते हैं। बाईस बॉल में क्या क्या होते हैं, बाईस बॉल में पंद्रह रेड होते हैं, ठीक है, छः कलरफुल बॉल होते हैं और एक क्यू बॉल होता है, ठीक है। और बिलियर्ड्स में कितने बॉल होते हैं, तो मात्र तीन बॉल होते हैं, एक ग्रीन यानी कि लाल, एक होता है दूसरा वाइट और तीसरा ग्रीन, ठीक है। ये जो पंकज आडवाणी है ये भारत के हैं, स्नूकर और बिलियर्ड्स में दोनों में ये विश्व विजेता है पंकज आडवाणी। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट। हाल ही में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय अवार्ड पाने वाले पहले दिव्यांग खिलाड़ी कौन बने हैं? तो जैसे मैंने बोला कि स्पेशल वीडियो में राष्ट्रीय अवार्ड पे मैं कल बताऊंगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट हैं, इनसे हर आपको जितने भी वन डे कॉम्पिटेटिव एग्जाम होंगे एक ना एक क्वेश्चन फिक्स ही है, तो इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इस पर वीडियो कल बनाऊंगा। आज लेट हो गया, कल बना के दूंगा, तो आप वहाँ से डिटेल देखिएगा। फिलहाल आप ये जानिए, सत्येंद्र सिंह लोहिया भारत के पहले दिव्यांग खिलाड़ी बने हैं जिनको तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय अवार्ड, ये जो है तेंजिंग नोर्गे ये एडवेंचरस अवार्ड है, ठीक है। ये टोटल चार कैटेगरी में मिलते हैं, land adventure, water adventure, air adventure और लाइफ टाइम अचीवमेंट। इनके बारे में डिटेल मैं करूंगा फिलहाल, लेकिन आप इतना ही जानिए। अच्छा, ये जो है सत्येंद्र सिंह लोहिया ये किस कैटेगरी में है जीते हैं, तो ये तैराकी हैं, यानी कि वाटर एडवेंचर में, तैराकी में। अच्छा, ये अमेरिका के कैटलीना चैनल, ठीक है, अमेरिका का कैटलीना चैनल है ना, उसको पार करने वाले एशिया के पहले व्यक्ति थे और इन्होंने इंग्लिश चैनल भी पार किया है। अच्छा, ऑप्शन ये जो है आपका सी जो है दीपा मलिक, ठीक है, इनको 2019 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था बजरंग पुनिया और दीपक मलिक, दीपा मलिक को। एथलेटिक्स, इनका जो ऑप्शन डी जो है अरुणिमा सिन्हा, इनको 2019 में तेंजिंग नोर्गे एडवेंचरस स्पोर्ट का अवार्ड जो मिला था लैंड एडवेंचर के क्षेत्र में 2019 में अरुणिमा सिन्हा को। अच्छा, ये जो है अरुणिमा सिन्हा, ये माउंट एवरेस्ट पर चलने वाली भारत की पहली महिला आईएएस अधिकारी हैं। अच्छा, पहली दिव्यांग महिला कौन थी जो जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी, तो वो थी अरुणिमा सिन्हा ही, ये दिव्यांग हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर नाइन। हाल ही में किसने हरित नामक, हरित पथ नामक मोबाइल ऐप विकसित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन है N H A I. N H A I मतलब national highway authority of India. इसकी स्थापना हुई थी 1988 में, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। अच्छा, इसके हाल में नए चेयरमैन यानी कि अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं, तो वो कौन नियुक्त हुए हैं? तो सुखबीर सिंह संधू। हाल के Current Affairs मैंने बताया था, इंपॉर्टेंट है, आप इसको रिवाइज कीजिए जैसे भी, लेकिन आप याद कीजिए।
अच्छा, ये हरित पथ नामक ऐप है, लेकिन उत्तर प्रदेश में 800 किलोमीटर का, 800 किलोमीटर का, 800 किलोमीटर का औषधि युक्त सड़क बनेगा, ठीक है, जिसके दोनों तरफ, रोड के दोनों साइड उत्तर प्रदेश में औषधि युक्त पौधे लगाए जाएंगे, ठीक है। तो आप याद रखिएगा ये बात। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टेंथ। हाल ही में पशु कार्यक्रम के तहत हंटिंग चीता को लाने वाला देश का दूसरा चिड़ियाघर कौन बना है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी, मैसूर चिड़ियाघर। ये तो दूसरा बन गया चिड़ियाघर, पहला कौन था? तो हैदराबाद का चिड़ियाघर, जिसने हंटिंग चीता को विनियम कार्यक्रम के तहत अपने चिड़ियाघर में लाया था। अच्छा, हंटिंग चीता ये भारत में नहीं मिलते हैं मोस्टली, लेकिन जनरली ये कहाँ मिलते हैं? साउथ अफ्रीका में मिलते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो है मैसूर का चिड़ियाघर, इसका नाम क्या है? Shri Chamarajendra zoological garden, Shri Chamarajendra zoological garden. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, किताब है India tomorrow conversation with the next generation political leaders, इस बुक के लेखक कौन है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी, प्रदीप छिल्लर। छिल्लर नहीं, छिब्बर, ठीक है, प्रदीप छिब्बर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने पांच प्रमुख शहरों में, ठीक है, सत्तर, यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा सत्तर, सत्तर या उससे अधिक मंजिला इमारत बनाने की मंजूरी दे दी है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी, गुजरात। पहले तेईस मंजिला तक ही गुजरात में बनाने का जो मंजूरी था वो था, लेकिन अब आप सत्तर से अधिक बना सकते हैं मंजिला इमारत, सत्तर से अधिक मंजिला इमारत गुजरात में आप बना सकते हैं। अच्छा, गुजरात, गुजरात की कैपिटल कहाँ है? तो गांधीनगर। इसके वर्तमान में सीएम है विजय रूपानी और गवर्नर है आचार्य देवव्रत। अच्छा, गुजरात जो है सोलर रूफ इंस्टॉलेशन के मामले पे, मामले में टॉप पे रहा था। सेकंड नंबर पे कौन रहा था? तो महाराष्ट्र। अच्छा, ये पांच प्रमुख शहर हैं, उनके नाम भी जानना आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। पहला है बड़ोदरा, दूसरा है अहमदाबाद, तीसरा है सूरत, चौथा है राजकोट, पांचवा है गांधीनगर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। हाल ही में यूएसआई एसपीएफ ने 2020 के लीडरशिप अवार्ड से किसे सम्मानित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन ए आनंद महिंद्रा। अच्छा, ये जो है टर्म यूएसआई एसपीएफ ये है क्या? तो इसका फुल फॉर्म होता है US India strategic partnership forum. अब बात है यूएस की, यूएस यानी कि यूएस यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। तो इससे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना था, क्या था? तो ओपन स्काई ट्रीटी, इसको छोड़ने का फैसला इस, इसने किया है। संतावन देश का ट्रीटी था, क्या था? तो बिना हथियार के आप सैटेलाइट के माध्यम से एक दूसरे पे नज़र बनाए रख सकते हैं, रखते हैं ना, जैसे कि कोई देश परमाणु सं-, परमाणु शोध ना कर दे, इसके लिए ये निगरानी रखा जाता है सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूएस ने, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। अच्छा, अपना जितना भी जो स्टॉक एक्सचेंज का जो कंपनी है उसमें चाइनीज जितने भी कंपनी थे उनको डीलिस्ट कर दिया यूएस ने। अब बात है यूएस की, तो यूएस में भारत के जो है एम्बेसडर कौन है? तो तरनजीत सिंह सिद्धू, तरनजीत सिंह संधू, सुखबीर सिंह संधू एनएचआई के और तरनजीत सिंह संधू ये यूएस में भारत के एम्बेसडर हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हाल ही में किसने अपनी आगामी पुस्तक वन अरेंज्ड मर्डर को की घोषणा की है, लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन बी चेतन भगत, ये दिल्ली के हैं। एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है, इनका जन्म स्थान दिल्ली के हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हाल ही में किस राज्य ने जल संकट को हल करने के लिए इसराइल के साथ समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। अब बात है इसराइल की, तो इसराइल की कैपिटल क्या है? तो जेरूसलम। इसराइल की करेंसी है इसराइली साकिल। इसके बाद वर्तमान में जो है सीएम है वो है बेंजामिन नेतन्याहू। अच्छा, कल ही मैंने बताया था इसराइल के संसद का नाम Knesset, K N A double S E T. अच्छा, ये जो है जल संकट, जल संकट से यानी कि फ्लड से रिलेटेड मैंने कल परसों Current Affairs में क्या बताया था, उत्तर प्रदेश ने गूगल के साथ समझौता किया है फ्लड प्रिडिक्शन करने के लिए। जितने भी गूगल के यूजर होंगे उनको उत्तर प्रदेश में जानकारी मिल जाएगा पहले ही कि आपके लोकेलिटी में बाढ़ आने वाला है, तो उससे आपको क्या प्रिकॉशन बरतने हैं वो सब गूगल डाटा शेयर कर देगा उत्तर प्रदेश के जितने भी लोग हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, हाल ही में एसबीआई के नए एमडी के पद पे कौन नियुक्त हुए हैं? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन है अजय भाटिया। ठीक है। अच्छा, रजनीश कुमार वर्तमान में एसबीआई के चेयरमैन हैं। तो SBI State Bank of India, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1955 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई। रजनीश कुमार इसके चेयरमैन हैं और मैनेजिंग डायरेक्टर पद पे, मैनेजिंग डायरेक्टर के पद में अभी नियुक्त हुए हैं अजय भाटिया। पार्थ प्रतिम आईडीबीआई के नए एमडी एंड सीईओ नियुक्त हुए हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, last question, Tenzing Norgay national adventure award air adventure category में ये अवार्ड किसने जीता है? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा आप कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट कीजिए, राइट आंसर बताइए। बताया था ना मैंने, ने-, Tenzing Norgay national adventure award total चार कैटेगरी में मिलता है, land adventure, water, air adventure और लाइफ टाइम अचीवमेंट। तो एयर एडवेंचर कैटेगरी में किसने जीता है ये आप आंसर करके कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही साथ ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कर सकते हैं, साथ आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को जितने भी आपके स्टडी रिलेटेड फेसबुक और व्हाट्सअप ग्रुप हैं उसमें आप शेयर कर सकते हैं मन हो तो। Thanks for watching.